बच्चों, सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन। डिक्टेशन में आने वाले वाक्यांश देखें। आखिरकार पंजाब कैप्टन किसान संगठन हो रहा है। सवाल यह भी है कि की ओर से दिया जा रहा है आम लोगों के लिए, दूसरी ओर से औद्योगिक प्रतिष्ठान सैकड़ों लोगों ने दम भर रहे हो, दम भर रहे हैं करना है इसको, दम भर रहे हैं। आंदोलनरत आर्थिक स्थिति सच से इनकार नहीं हो जाना चाहिए था। धरने प्रदर्शन के लिए कर रहे थे राजनीतिक स्वार्थ, देश के लिए अर्थव्यवस्था, इस्लाम के नाम पर गार्ड ऑफ ऑनर, अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी के लिए राजस्थान न्यायालय चांदी ही चांदी, श्रद्धांजलि देकर कहा कि संवेदनशील मुद्दों पर इंटरनेशनल एयरलाइंस। अब बच्चों सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन लें। यस, हाँ, स्टार्ट। आखिरकार पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह को यह समझ आया कि किसान संगठनों का आंदोलन राज्य के लिए मुसीबत बन गया है। उन्होंने इन संगठनों से कहा कि यदि उन्हें आंदोलन करना है तो वे हरियाणा और दिल्ली जाएँ, क्योंकि उसके कारण राज्य को नुकसान हो रहा है। क्या किसान संगठनों के हरियाणा और दिल्ली जाकर आंदोलन करने से इन राज्यों में समस्याएँ नहीं पैदा होंगी? <clears throat> सवाल यह भी है कि वह कितने प्रदर्शनकारियों को दिल्ली भेजेंगे। ध्यान रहे कि दिल्ली के सीमांत इलाकों में किसान संगठनों की ओर से दिया जा रहा धरना पहले से ही तो लोगों के लिए परेशानी का कारण बना हुआ है। हालाँकि इससे किसान संगठन भी अवगत हैं, लेकिन वह अपनी जीत छोड़ने को तैयार नहीं। आखिर अमरिंदर सिंह जिस आंदोलन को अपने राज्य के लिए <clears throat> ठीक नहीं मान रहे, उसे दूसरे राज्यों में क्यों ठेलना चाहते हैं? अच्छा होता कि वह यह कहने का साहस जुटाते कि किसान संगठन पंजाब के साथ अन्यत्र भी अपना आंदोलन समाप्त करें।
क्योंकि हर कहीं वह आम लोगों के लिए मुसीबत बनने के साथ आर्थिक, व्यापारिक गतिविधियों के लिए बाधाएँ खड़ी कर रहा है। किसान संगठनों का आंदोलन एक ओर हरियाणा में बहादुरगढ़ के किसानों के लिए मुसीबत बना हुआ है तो दूसरी ओर उसके चलते पंजाब में कई औद्योगिक प्रतिष्ठान बंद हो चुके हैं। इसके चलते सैकड़ों लोगों की <clears throat> नौकरियाँ भी जा चुकी हैं। किसान संगठन भले ही किसानों के साथ नौजवानों के हितों की रक्षा का दम भर रहे हों, लेकिन सच यह है कि वे उनके हितों को गंभीर नुकसान पहुँचा रहे हैं। अमरिंदर सिंह की माने तो किसान संगठन पंजाब में सौ से ज़्यादा स्थानों पर आंदोलनरत हैं और इसके कारण राज्य की आर्थिक स्थिति पर बुरा असर पड़ रहा है। इस सच से इनकार नहीं, लेकिन अमरिंदर सिंह को इसका आभास तो तभी हो जाना चाहिए था जब वह किसान संगठनों को धरना प्रदर्शन के लिए उकसाने के साथ उनका खुला प्रदर्शन भी कर रहे थे। उन्होंने किस तरह किसान संगठनों को उकसाकर दिल्ली भेजा, यह उनके इस बयान से साबित होता है कि वे उनकी वजह से ही दिल्ली में डटे हुए हैं। उन्होंने यह स्पष्ट भी किया कि यदि वह आंदोलनकारियों को पंजाब में रोक देते तो दिल्ली की सीमाओं पर नहीं पहुँच पाते। उनका यह बयान यही बताता है कि नेतागण अपने संकीर्ण राजनीतिक स्वार्थों की पूर्ति के लिए किसी तरह देश के लिए संकट बनने वाले आंदोलनों को हवा देते हैं। बेहतर हो कि अब किसान संगठन भी यह समझे कि उनका आंदोलन आम आदमी को तंग करने के साथ अर्थव्यवस्था को भी चोट पहुँचा रहा है। धन्यवाद।